स्वागत है आप सभी का Education India चैनल पर एक बार फिर से। तो आइए बात करते हैं ताज़ा मौसम अपडेट की। आपको बता दें कि मौसम विभाग द्वारा दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश सहित कई राज्यों में अगले 24 से 48 घंटों में भारी बारिश और तूफानी अंधड़ को लेकर चेतावनी जारी की है। तो मौसम से जुड़ी संपूर्ण जानकारी देखने के लिए बस आप हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। साथ ही वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारा मनोबल बढ़ाएगा और आपको हर रोज़ मौसम से जुड़े वीडियो उपलब्ध करवाते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और बताते हैं आपको ताज़ा मौसम अपडेट। तो दोस्तों, मौसम की जानकारी देने वाली स्काईमेट एजेंसी के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय रहने के कारण कल यानी 11 मई को पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तरी राजस्थान, दिल्ली सहित कुछ इलाकों में बारिश और ओलावृष्टि के साथ ही भारी अंधड़ चलने की चेतावनी जारी की गई है, जिससे सामान्य जनजीवन तो अस्त व्यस्त होगा ही, साथ ही किसानों को भी ज़्यादा नुकसान होने की संभावना जताई जा रही है। वहीं 12 मई को पंजाब के उत्तरी हिस्सों, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के पश्चिमी जिलों सहित उत्तरी मैदानी इलाकों में बादल छाए रहने और छुटपुट बूंदाबांदी होने की संभावना जताई गई है। आगे दोस्तों, राजस्थान के मौसम की बात करें तो प्रदेश में भीषण गर्मी के बीच रविवार को एक बार फिर मौसम पलट गया और कई जिलों में अंधड़ के साथ ही तेज बारिश और ओलावृष्टि भी देखने को मिली है। इस दौरान जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। वहीं कई जिलों में 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चली। इससे गर्मी में भी लोगों को राहत मिली है। राजधानी जयपुर में भी रविवार शाम को अचानक धूल के गुबार आसमान में छा गए। शाम को बारिश से मौसम सुहावना हो गया। वहीं आपको बता दें कि नागौर में तेज हवाओं के साथ हल्की बूंदाबांदी से मौसम ठंडा हुआ। दिन में तेज गर्मी के साथ ही दोपहर बाद आसमान में बादल छाने लगे तथा शाम को करीब पाँच बजे आसमान में तेज हवा के साथ धूल के गुबार छा गए। इसके बाद हल्की बूंदाबांदी का दौर शुरू हुआ, जो रुक रुक कर रात तक जारी रहा। आपको बता दें कि राजस्थान के अजमेर, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली, चूरू, टोंक, दौसा, नागौर, सीकर, जयपुर, बारां, झालावाड़ में मौसम विभाग ने बारिश और अंधड़ को लेकर चेतावनी जारी की है, जो अगले 24 से 48 घंटों में इन जिलों में हो सकती हैं। वहीं आपको बता दें कि मौसम विभाग ने चूरू, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, बीकानेर, नागौर, दौसा, भरतपुर, करौली, धौलपुर, सवाई माधोपुर, टोंक, अलवर, सीकर, झुंझुनू, जयपुर, अजमेर, भीलवाड़ा में चौदह मई तक बारिश और ओलावृष्टि होने की चेतावनी दी है।
दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग ने ब्रज क्षेत्र, पश्चिमी यूपी और तराई के कुछ जिलों के लिए फिर से अलर्ट जारी किया है। रात तक इन जिलों में 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी आंधी चल सकती है। साथ ही बारिश और बिजली गिरने की भी आशंका जाहिर की गई है। आपको बता दें कि रविवार को उत्तर भारत के कई राज्यों में आंधी, तूफान और बारिश ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी है। वहीं मौसम विभाग ने यूपी के कुछ क्षेत्रों को लेकर अलर्ट जारी किया है, जिसमें ब्रज क्षेत्र, पश्चिमी यूपी और तराई के कुछ जिले शामिल हैं। मौसम विभाग के अनुमान है कि आज रात तक इन जिलों में 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी आंधी चलेगी और बताया गया कि बारिश और बिजली गिरने की भी आशंका बनी हुई है। आपको बता दें कि मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के आगरा, मथुरा, हाथरस, एटा, कासगंज, बुलंदशहर, मैनपुरी, अलीगढ़, रामपुर, संभल, बदायूं, बरेली, पीलीभीत, सांझ शाहजपुरा, फर्रुखाबाद, फिरोजाबाद, इटावा, औरैया और बलरामपुर जिलों में रात को लोगों को सतर्क रहने की हिदायत दी है। साथ ही इन जिलों में भारी बारिश और अंधड़ को लेकर चेतावनी जारी की है। वहीं देश की राजधानी दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में भी 11 मई को हल्की बारिश के साथ 30 से 40 किलोमीटर घंटे की रफ्तार से हवाएँ चल सकती हैं। मौसम विभाग ने 12 और 13 मई को भी मौसम बिगड़े रहने की बात कही है और दिल्ली सहित आसपास के जिलों में बारिश और अंधड़ चल सकता है। वहीं दोस्तों, आगे मध्य प्रदेश के मौसम की बात करें तो राजधानी भोपाल में मौसम का मिजाज अचानक बदल गया। पूरे शहर में धूल भरी आंधी चल चली और कई इलाकों में हल्की बारिश भी हुई। आसमान में बिजली भी कड़क रही। शनिवार को भी भोपाल में देर शाम तक बारिश हुई थी। मौसम विभाग की तरफ से जारी पूर्वानुमान में प्रदेश के आधे से ज़्यादा जिलों में बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश के अगले एक दो दिन मौसम बिगड़ा रहेगा। आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार भोपाल, ग्वालियर, चंबल, होशंगाबाद और जबलपुर संभागों के जिलों में गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। इसके साथ ही उज्जैन, शाजापुर, देवास, इंदौर, धार, खंडवा, खरगोन, टीकमगढ़, छतरपुर, सागर और दमोह जिले में भी बारिश और अंधड़ चलने की संभावना जताई जा रही है। वहीं दोस्तों, मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा कि पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के जबलपुर, शहडोल, ग्वालियर और भोपाल संभाग के जिलों में कहीं-कहीं बारिश दर्ज की गई है। वहीं इन जिलों में मौसम शुष्क रहा है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मौसम से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको दे दी गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी मौसम की जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।